Short story in Hindi. आलसी हिरन। एक दिन एक हिरनी अपने बेटे को एक बुद्धिमान के पास लेकर गई और उससे बोली, मेरे बुद्धिमान भाई, कृपया मेरे बेटे को भी अपनी जान बचाने की कुछ तरकीब सिखा दो ताकि वो कभी संकट में फंसे तो अपनी जान बचा सके। बड़ा हिरन मान गया। छोटा हिरन बहुत शैतान था और उसका मन दूसरे बच्चे के साथ खेलने में ही लगा रहता था। जल्दी ही वो कक्षा से गायब रहने लगा और उसने बचाव की कोई तरकीब नहीं सीखी। एक दिन खेलते खेलते वो एक जाल में फंस गया। जब उसकी माँ को वो पता चला तो वो बहुत रोई। बड़ा हिरन उसके पास गया और उससे बोला, प्यारी बहना, मुझे दुख है कि तुम्हारा बच्चा जाल में फंस गया। मैंने उसे सिखाने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन वो कुछ सिखाने ही नहीं चाहता था। अगर कोई विद्यार्थी सीखना ही नहीं चाहता तो शिक्षक उसे कैसे सिखा सकता है। धन्यवाद दोस्तों।